प्रस्ताव जो कल सरकार में दिया है इन में तो वही मुद्दे हैं जो चर्चा में सरकार में रखे थे मौखिक रूप से इन पांच बार जब कि किसान संगठनों के तरफ से हमारे जो मुद्दे थे उसकी प्रस्तुती की गई थी उसके कुछ आगे जाना संभव है क्या यह सवालता और उनको भी पता है और हमारा भी निश्चय है कि सहीं उत्त किसान मुर्चा केता है जितने संगठन और अभी कानून वापस हो यह जो प्रस्ताव है वह अगर गहराई से कोई पढ़ेगा तो यह बताता है कि कॉर्परेटाइजेशन खेतिक शेत्र में कहां तक खुस पैट करने की उनकी मनिशा है दूसरी बात यह बताता है कि इतने सारे संचोधन कानून में करने पढ़ रहे हैं कानून के संगटनों के साथ चर्चा करके नए कानून लाने है तो हमारे दो कानून तो प्रस्तावीत है बिल्स लोकसभा राज्यसभाव संपूर्ण रुनमुक्ति और हर उपच्का सही दाम उसके बिना किसानों की 17 मिनिट में एक किसान की हो रही आज की आत्म त्यार रोक बनाएंगे उसमें से 20 एफपी ओस जो बीजेपी के पार्टी के साथ जुड़े हुए भी थे कुछ-कुछ और जिनके पचास या पचपन सदस्य है उनको लेकर नरेंदर तोमर जी ने अलग सी चर्चा कि क्या मतलब है एफपी ओस बढ़ाना मतलब एक अलग प्रकार का प् इसमें यह भी सुझाया है कि खाद्य आपूर्ती में भी यह पूंजी निवेश लाएंगे तो पीड़ी एस राशन में वस्ता खतम होगी सवाल केवल किसान का किसान के भूमी बचाने का नहीं आम जनता के अन्ना सुरक्षा का भी है इस तरह से किसाना ना आभान किया है कि सप्काई बंद होगी दवाब बनेगा सरकार पता नहीं सरकार अगर सम्मेदनशील है तो एक दिन में वही जवाब दे सकती है जो 21 दिन यहाँ और 51 दिन के बाद देगी लेकिन यह सरकार ना सम्मेदनशील है ना सम्माच्षील है तो इसलिए अंदोलन जीवट्ता के साथ ये इना दूसरा रास्ता क्या है जीने मरने का सवाल है किसानों मज़़ुरों का इसका भी तो यह कितनी भी परिक्शा ले ले कितने भी जूठे आपकरें कितना भी ब्रामक प्रचार करें अब इनका प्रचार और बढ़ गया यह कहरें कैसे किसान को अगर पहला दर्जा और स्थान सम्मान देते तो तेरा दिन ठंड में बिठा दे रखते क्या और अगर वह सम्मान होता तो अडानी अंबानी के बदले इनको कर्ज मुक्ति देदें देखिए जिस तरह से सरकार अपनी हड़ी हुई है वो बहुत ही गलत है जो सिर्मकों के खेती के सवाल पर किसानों के सवाल पर जो तीन काले कानून है उन्हें सरकार को ततकार बापिस लेना चाहिए अगर सरकार उन्हें बापिस नहीं लेती तो हमारे 500 से ज्यादा किसान बेताओं ने निर्णे लिया है उस निर्णे को लागू किया जाएगा 14 तारी को हर जिला इस तरफ पर व्रद करवाई कि जाएगी और वो इकरवाई नहीं की जाएगी सारे हाइवे जाएंगे यह बास सच है कि जंता को बहुत सारी परिसानी होती है लेकिन बच्च्चा प फिरोधी तीने का तीनों काले कानुन बापिस लेना पड़ेंगे सरकार को मजबूर करेंगे को कानुन बापिस लेने के लिए मजबूर करेंगे सरकार को